जय माता दी दोस्तों, आज इस वीडियो में आपको Mata Vaishno Devi की कथा सुनाऊंगा। अगर आप माता वैष्णो देवी की कथा सुनने बैठ गए हैं तो कृपया करके पूरी कथा सुनिएगा, क्योंकि ये माना जाता है कि अगर आप Mata Vaishno Devi की कथा अधूरी सुनेंगे तो आपको पाप लगेगा। तो दोस्तों, कथा यहाँ से स्टार्ट होती है। कटरा से दूर एक गांव था जिसका नाम था हंसाली गांव, जिसमें माता वैष्णो देवी का परम भक्त श्रीधर रहते थे। वह निसंतान होने के कारण बहुत दुखी रहते थे। एक दिन उन्होंने नवरात्रि पूजन के लिए कुंवारी कन्याओं को बुलाया। माँ वैष्णो देवी ने उन्हीं के बीच कन्याओं का रूप धारण करके उनके घर पहुंच गई। पूजन के बाद सभी कन्याएं तो चली गई, पर माँ वैष्णो देवी वहीं रही और श्रीधर से बोली, सबको अपने घर भंडारे का निमंत्रण दे आओ। श्रीधर ने उस दिव्या कन्या की बात मान ली और आसपास के गांव में जाकर सभी लोगों के घर में भंडारे का निमंत्रण दे आया। वहां से लौटकर आते हुए उन्होंने गुरु गोरखनाथ व उनके शिष्य बाबा भैरवनाथ जी के साथ और उनके बाकी दोस्तों को भी भोजन का निमंत्रण दे आए। भोजन का निमंत्रण पाकर सभी गांववासी अचंभित थे कि वह कौन सी कन्या है जो इतने सारे लोगों को भोजन करवाना चाहती है। इसके बाद श्रीधर के घर सारे गांववासी धीरे धीरे करके आने लगे और तब उस दिव्या कन्या ने एक पात्र से सभी को भोजन करवाया। भोजन परोसते हुए जब वह कन्या भैरवनाथ के पास गई, तब उन्होंने कहा कि मैं खीर पूड़ी की जगह मांस खाऊंगा और मदिरा करूंगा। तब कन्या रूपी मां ने उसे समझाया कि यह ब्राह्मण के यहाँ का भोजन है, इसमें मांसाहार नहीं किया जाता। किंतु भैरवनाथ ने जानबूझकर अपनी बात पर अड़ा रहा। जब भैरवनाथ ने उस कन्या को पकड़ना चाहा, तब मां ने उसके कपट को जान लिया। मां वायु रूप में बदलकर त्रिकुटा पर्वत की ओर उड़ चली। भैरवनाथ भी उनके पीछे चला गया। माना जाता है कि मां की रक्षा के लिए पवनपुत्र हनुमान भी थे। हनुमान जी को प्यास लगने पर माता ने उनके आग्रह पर धनुष से पहाड़ पर बाण चलाकर एक जलधारा निकाली और उस जल में अपने केश धोए। आज यह पवित्र जलधारा बाण गंगा के नाम से जानी जाती है। इसके पवित्र जल में पानी और उसमें स्नान करने से श्रद्धालुओं की सारी थकावट और तकलीफ दूर हो जाती है। दोस्तों दोस्तों इस दौरान माता ने एक गुफा में प्रवेश कर नौ माह तक तपस्या की। भैरवनाथ भी उनके पीछे वहां तक चले गए। तब एक साधु ने भैरवनाथ जी को समझाया कि जिस कन्या का कोई पीछा कर रहा है वह कोई मामूली कन्या नहीं है, वह आदिशक्ति जगदम्बा है, इसलिए उस महाशक्ति का पीछा छोड़ दे। भैरवनाथ ने साधु की बात नहीं मानी। तब माता गुफा की दूसरी ओर से मार्ग बनाकर बाहर निकल गई। यह गुफा आज भी अर्धकुमारी या गर्भजून के नाम से प्रसिद्ध है।
अर्धकुमारी के पहले माता की चरण पादुका भी है। यह वह स्थान है जहां माता ने भागते भागते मुड़कर भैरवनाथ को देखा था। गुफा से बाहर निकलकर कन्या ने देवी का रूप धारण किया। माता ने भैरवनाथ को चेतावनी दी और वापस जाने को कहा, फिर भी वह नहीं माना। माता गुफा के भीतर चली गई। तब माता की रक्षा के लिए हनुमान जी गुफा के बाहर थे और उन्होंने भैरवनाथ से युद्ध किया। जब वो भैरवनाथ से युद्ध करते करते थक गए, तब माता वैष्णो देवी ने महाकाली का रूप लेकर भैरवनाथ का संहार कर दिया। भैरवनाथ का सिर काटकर भवन से आठ किलोमीटर दूर त्रिकूट पर्वत की भैरव घाटी में गिरा। यह स्थान को भैरवनाथ के मंदिर के नाम से जाना जाता है। जिस स्थान पर मां वैष्णो देवी ने हटी भैरवनाथ का वध किया, वह स्थान पवित्र गुफा अथवा भवन के नाम से प्रसिद्ध है। इसी स्थान पर मां महाकाली दाएं, मां महासरस्वती मध्य और मां महालक्ष्मी बाई पिंडी के रूप में गुफा में विराजमान है। इन तीनों के संबंधित रूप को ही मां वैष्णो देवी का रूप कहा जाता है। कहा जाता है कि अपने वध के बाद भैरवनाथ को अपनी भूल का पश्चाताप हुआ और उसने मां से क्षमादान की भीख मांगी। माता वैष्णो देवी जानती थी कि उन पर हमला करने के पीछे भैरव की प्रमुख मंशा मोक्ष प्राप्ति की थी। उन्होंने न केवल भैरव को पुनर्जन्म के चक्र से मुक्त कर दिया, बल्कि उसे वरदान देते हुए कहा कि मेरे दर्शन तब तक पूरे नहीं माने जाएंगे जब तक कोई भक्त मेरे बाद तुम्हारे दर्शन नहीं करेगा। उसी मान्यता अनुसार आज भी भक्त माता वैष्णो देवी के दर्शन करने के बाद करीब तीन किलोमीटर की दूरी तय कर कर जो स्टीप चढ़ाई है, भैरवनाथ बाबा के दर्शन के लिए जाते हैं। इस बीच वैष्णो देवी के तीन पिंड सर सहित एक चट्टान का आहार ग्रहण किया और सदा के लिए ध्यानमग्न हो गई। इस बीच पंडित श्रीधर अधीर हो गए। वे त्रिकुटा पर्वत की ओर उसी रास्ते आगे बढ़े जो उन्होंने सपने में देखा था। अंततः वे गुफा के द्वार पर पहुंचे। उन्होंने कई विधियों से पिंडों की पूजा को अपनी दिनचर्या बना ली। देवी उनकी पूजा से प्रसन्न हुई। वे उनके सामने प्रकट हुई और उन्हें आशीर्वाद दिया। तब से श्रीधर और उनके वंशज देवी मां वैष्णो देवी की पूजा करते आ रहे हैं। आज भी दोस्तों, ये थी Mata Vaishno Devi की कथा। अगर दोस्तों आपको ये कथा पसंद आई हो और माता वैष्णो देवी के ऊपर जितनी हमने वीडियो बनाए हैं वो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।